नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम बात करेंगे पेपर के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोग प्रिंटर यूज़ करते हैं लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता है कि किसके लिए कौन सा पेपर यूज़ करेंगे। अगर वो कोई पेपर यूज़ भी करते हैं तो उसके वजह से कुछ प्रिंटर्स के हेड भी ख़राब हो जाते हैं या उसकी प्रिंटिंग क्वालिटी भी बहुत ख़राब हो जाती है। तो इसी के बारे में इस video में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। और दोस्तों video अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं जीरोक्स या Photocopy पेपर के बारे में। दोस्तों इसमें जनरली पैंसठ जी एस एम, सत्तर जी एस एम और पचहत्तर जी एस एम यूज किए जाते हैं और इनमें सबसे ज़्यादा पचहत्तर और सत्तर ही यूज किए जाते हैं। पैंसठ जी एस एम बहुत कम लोग यूज़ करते हैं क्योंकि उसका जो पेपर होता है बहुत ही पतला आ जाता है। तो अब बात आती है कि इनमें से किस कंपनी का लें, तो हम कंपनी तो यहाँ पे नहीं बताएंगे क्योंकि हर एरिया में अलग-अलग कंपनी का पेपर ज़्यादातर बिकता है। तो वहाँ पे ये देखना होगा कि जो आप पेपर यूज कर रहे हैं उस पेपर में डस्ट ज़्यादा ना हो, या फिर उसमें जो पेपर की जो कटिंग होती है उसमें छोटे-छोटे एक लकीर टाइप का जो पेपर आता है वो उसमें ना हो, क्योंकि अगर वैसे पेपर आप यूज करते हैं आपके प्रिंटर के अंदर जाता है तो उस पर क्या होता है कि हेड के लिए वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। अगर हेड पे वो जाके बैठता है तो हेड जाम होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, हेड ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं और जो क्लियरिटी आती है जो फोटो पेपर पे प्रिंट करते हैं या जो भी प्रिंटिंग क्वालिटी आती है वो ख़राब हो जाती है। तो इसमें जीरोक्स में किसी भी ब्रांड का लें, लेकिन वहाँ पे ये ध्यान रखें कि डस्ट ना हो और पेपर जो है वो दरदरा टाइप का नहीं हो, खुरदुरा ना हो, वो हमेशा प्लेन रहे पेपर। वही पेपर आपके प्रिंटर के लिए बहुत ही बेस्ट होते हैं। अन्यथा अगर खुरदुरा होगा तो प्रिंटर का सर्विस करीबन एक या दो महीने में ही करना पड़ जाएगा। पेपर की अगर अच्छी क्वालिटी यूज करते हैं तो सर्विस भी ज़्यादा दिन के बाद कराना पड़ेगा और प्रिंटर की क्वालिटी भी बेहतर रहेगी। हमारे पास खन्ना कंपनी का पेपर है ए फोर साइज में सत्तर और पचहत्तर जी एस एम। हमारे इलाके में जो पेपर यूज किया जाता है वो मैक्सिमम सेंचुरी स्टार या सेंचुरी कंपनी का यूज किया जाता है या फिर स्पेक्ट्रा, खन्ना, यही सारे पेपर यूज किए जाते हैं। आपके एरिया में जो भी पेपर्स यूज किए जाते हैं वो आप यूज कर सकते हैं। ये जो सत्तर जी एस एम है ये जनरली सभी दुकानों पे यूज किया जाता है, लेकिन ये पचहत्तर जी एस एम का जो पेपर है ये सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है क्योंकि ये जो पेपर है ये मोटा भी होता है और इसकी जो क्वालिटी आती है वो भी बहुत ही बेस्ट होता है। तो ये दोनों जो पेपर हैं वो जीरोक्स के लिए बहुत ही बेटर होते हैं। आप और कंपनी में भी सत्तर जी एस एम, पचहत्तर जी एस एम आप यूज कर सकते हैं। और दोस्तों जहाँ तक जीरोक्स में जो पेपर यूज करेंगे तो अगर मैक्सिमम पचहत्तर जी एस एम यूज करते हैं तो वहाँ पे प्रिंटर की लाइफ ज़्यादातर बहुत दिनों तक बनी रहेगी। उसके बाद बॉन्ड पेपर आता है, जैसे जीरोक्स के बाद थोड़ा सा और मोटा पेपर आता है, जैसे कि हमने पचहत्तर जी एस एम बताया, उसके बाद अब अस्सी जी एस एम, नब्बे जी एस एम और सौ जी एस एम के पेपर्स आते हैं। उसके बीच में भी पेपर आते हैं, वो पेपर ज़्यादा मार्केट में बिकते नहीं हैं। तो नेक्स्ट पेपर है हमारे पास जेके बॉन्ड पेपर। अगर जेके बॉन्ड में जीरोक्स का भी पेपर आता है, जैसे कि सत्तर जी एस एम, पैंसठ जी एस एम, पचहत्तर जी एस एम, ये सारे पेपर आते हैं। और इसका पेपर कोई भी जी एस एम का पेपर लें तो जेके का बहुत ही बेस्ट पेपर होता है। ये जो पेपर है ये बॉन्ड पेपर है, ये जनरली सर्टिफिकेट वगैरह प्रिंट करने के लिए आता है, या फिर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जिस पे मोटा पेपर की ज़रूरत हो उसके लिए ये प्रिंट आता है। जैसे टिकट आप प्रिंट करते हैं, फ्लाइट का टिकट, ट्रेन का टिकट, तो उसमें भी लोग इस पेपर का यूज करते हैं। या फिर आप निवास या फिर आय प्रमाण पत्र बनाते हैं तो उसमें बॉन्ड पेपर का यूज किया जाता है। तो उसमें लोगों के अनुसार यूज किया जाता है। कोई कुछ लोग अस्सी जी एस एम, नब्बे जी एस एम या सौ जी एस एम, इन तीनों में से कोई भी जी एस एम वो लोग यूज करते हैं। तो अपने बजट के अनुसार आप देख सकते हैं। इनमें पैसे का ज़्यादा अंतर नहीं होता है। अगर 80 जी एस एम यूज करते हैं तो 80 और 90 100 जी एस एम में लगभग लगभग 10-20 रुपये का अंतर होता है। तो आपको कैसा पेपर देना है आप अपने अनुसार इसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये नेक्स्ट है जेके का ही, ये 90 जी एस एम का है। ये जो हमने जो पहला हमने बताया है वो 500 पेज में था 80 जी एस एम का, ये 100 पेज में है 90 जी एस एम का पेपर। ये भी उसी डॉक्यूमेंट में, जैसे निवास या फिर कोई और डॉक्यूमेंट यूज करते हैं जिस पे मोटा पेपर की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए ये पेपर भी यूज किया जाता है। इसमें 100 जी एस एम का भी आता है जो कि 100 पेज में आता है और 500 भी पेज में आता है। उसके बाद ये डिस्मेट में भी आता है, और भी कंपनियां बनाती हैं, तो हमारे पास यही दो कंपनी है, जेके बॉन्ड, डिस्मेट बॉन्ड में आता है। ये भी पेपर बहुत ही अच्छे पेपर्स होते हैं। जब भी मोटे पेपर की ज़रूरत पड़ती है तो 80 जी एस एम से लेकर 100 जी एस एम के बीच में बॉन्ड पेपर आप यूज कर सकते हैं। अब बात आती है इसके ऊपर जो पेपर यूज करेंगे वो लगभग Photo पेपर में आ जाते हैं। अगर नॉर्मल पेपर में, जैसे बॉन्ड पेपर में 100 जी एस एम तक ही आता है, हम लोग मार्केट में यही मंगाते हैं, चाहे यही मार्केट में बिकता है, लेकिन उससे ऊपर जब जाते हैं तो वो Photo पेपर में आ जाता है। जैसे कि ये हमारे पास एक पेपर है नोवा कंपनी का, ये 130 जी एस एम है। ये पेपर जनरली इस समय लोग इसको इसलिए यूज करते हैं, आधार अगर प्रिंट करना हो, जैसे कि इस समय सबसे ज़्यादा श्रम कार्ड चल रहा है तो श्रम कार्ड में ये पेपर ज़्यादा डिमांड में था, तो सस्ते के लिए ये सबसे सस्ता पेपर आता है Photo पेपर में, और ये श्रम कार्ड और आधार कार्ड के लिए ही लोग इसे यूज करते हैं, क्योंकि ये 130 जी एस एम का है, इसे प्रिंट करके लेमिनेट करना होता है तो वो कस्टमर को पता नहीं चलता है कि इसमें कौन सा पेपर डाला गया है। तो इसके लिए ये ज़्यादातर यूज किया जाता है इस पेपर को। दोस्तों यहाँ पे प्राइस का बारे में हम इसलिए नहीं बात कर रहे हैं क्योंकि सभी पेपर का हर एरिए में क्या प्राइस होती है वो सब अलग अलग होता है। इन सभी पेपर का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं, या फिर अगर ऑफलाइन खरीदेंगे तो ऑनलाइन से बहुत ही सस्ता पड़ेगा। दोस्तों इसमें 130 जीएसएम में 20 पेपर का भी पेज आता है। ये जो पैकेट है ये 100 पेज का है। अगर 100 पेज में लेते हैं तो कुछ ज़्यादा कुछ सस्ता मिलेगा, करीबन पचास रुपये का अंतर आ जाएगा। उसके बाद 130 जीएसएम से थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो 150 जीएसएम का पेपर मिलेगा। ये भी लोग आधार के लिए, श्रम कार्ड के लिए या फिर जनरली जो लेमिनेट कर लेमिनेट करके देना होता है कस्टमर को, उसमें ये भी पेपर यूज किया जाता है। ये पेपर बहुत ही सस्ता होता है, लगभग 130 जीएसएम का पेपर लेंगे वो 50 से 60 रुपये में मिल जाएगा। ये पेपर जो होगा 60 से 70 रुपये के बीच में यह पेपर मिल जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास 180 जीएसएम जो कि वीएमएस कंपनी का है। सबसे सस्ते में अगर फोटो पेपर प्रिंट करना चाहते हैं तो इस पेपर को आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसका भी पेपर अच्छा क्वालिटी का होता है। लेकिन हम उतना बेटर नहीं करेंगे, लेकिन फोटो प्रिंट करते हैं तो ये चलाऊ है, आप फोटो इस पर आराम से प्रिंट कर सकते हैं और क्वालिटी भी ठीक ठाक रहेगी। उसी के साथ एक डिस्मेट का भी आता है। ये दोनों का जो जीएसएम है 180 ही जीएसएम मिलेगा। वैसे तो दोस्तों ये वीएमएस हो चाहे डिस्मेट हो चाहे कोई और भी कंपनी हो, सब कंपनी में हर तरह के पेपर आते हैं। 70 जीएसएम से लेकर 200-300 जीएसएम तक आते हैं। हमारे पास जो है हम उसके बारे में आपको बता रहे हैं। तो ये जो वीएमएस कंपनी है इस पर भी हमने बताया कि नॉर्मली फोटो, बेटर फोटो तो नहीं कहेंगे, लेकिन ठीक ठाक फोटो इस पर भी निकल जाएगा। और सस्ते में ये डिस्मेट पेपर भी आता है, इस पर भी आप फोटो प्रिंट कर सकते हैं। इन दोनों की जो रेंज है लगभग 70 रुपये के रेंज में यह पेपर मिल जाता है। उसके बाद इससे थोड़ा सा बेटर क्वालिटी में आएंगे तो कोडक कंपनी का आता है। कोडक में भी बहुत सारी क्वालिटी आती हैं। ये जो पेपर है 180 जीएसएम का है, इसमें भी कई सारे जीएसएम आते हैं, कई क्वालिटी आती है। और ये जो कोडक कंपनी का कोई भी पेपर आता है वो बहुत ही बेटर आता है। इसकी अगर इस पर जो फोटो पे प्रिंट करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त फोटो प्रिंटिंग होती है, क्योंकि इसकी पेपर की क्वालिटी ही बहुत अच्छी होती है। इसका जो प्राइस है लगभग 100 से 110 रुपये के बीच में यह पेपर मार्केट में उपलब्ध है। उसके बाद नेक्स्ट आता है नोवा कंपनी में ही प्रिज्मा जेड। प्रिज्मा जेड नोवा में सबसे ज़्यादा बिकने वाला पेपर है, क्योंकि ये इस पेपर पे फोटो की जो क्वालिटी होती है वो बहुत ही बेटर आती है। वैसे तो सभी पेपर पे वाटर रेजिस्टेंस लिखा होता है, लेकिन प्रिज्मा जेड में जो वाटर रेजिस्टेंस लिखा होता है वाकई में ये पेपर बहुत ही बेटर होता है। वाटर प्रूफ भी इसे माना जाता है और इस पर जब भी पानी पड़ता है तो उतना ज़्यादा नहीं फैलता है जितना बाकी फोटो पेपर पे फैलता है। तो ये पेपर बहुत ही बेटर होता है और इसकी जो प्राइस मार्केट में लगभग सौ रुपये से लेकर एक सौ तीस रुपये के बीच में यह पेपर मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पेपर आता है नोवा का ही प्रिज्मा जेट में दो सौ चौवन जी एस एम, इसमें दो सौ साठ जी एस एम भी आता है। ये पेपर सबसे बेस्ट पेपर है फ़ोटो प्रिंटिंग के लिए। ये पेपर बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का आता है और पानी में भीगने पर बहुत ही कम फैलता है, लेकिन बहुत ही अच्छा पेपर ये है। मैक्सिमम जो अच्छे फोटोग्राफर हैं और प्रिंटिंग करते हैं तो ये पेपर ज़्यादातर वो लोग यूज करते हैं। और बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है कि फ़ोटो पेपर और ग्लॉसी पेपर अलग-अलग होता है, तो ऐसा नहीं है। फ़ोटो पेपर और ग्लॉसी पेपर दोनों एक ही होता है, क्योंकि इस पेपर को भी आप ओपन करेंगे तो पीछे ग्लॉसी पेपर ही लिख के आएगा। तो इन दोनों की क्वालिटी ग्लॉसी पेपर का है या फ़ोटो पेपर है, सब पे क्वालिटी सब बराबर ही आता है। लेकिन डिपेंड करता है कि वो पेपर की जीएसएम कितना है, वो वाटर रेजिस्टेंस में है या नहीं है। अगर वाटर रेजिस्टेंस में है तो फ़ोटो की जो क्वालिटी है बहुत ही बेटर आएगी। ये तो रहे जितने भी हमने पेपर बताए, ये सारे पेपर ए फोर साइज़ में रहे। और ए फोर साइज़ पे भी हम पासपोर्ट साइज़ प्रिंट करते हैं या फाइव सेवन भी प्रिंट करते हैं, फोर सिक्स भी प्रिंट करते हैं या फिर पूरा ए फोर साइज़ में प्रिंट करते हैं। अब क्या होता है कि कुछ लोगों को फोर सिक्स फाइव सेवन में ही प्रिंट करना होता है, तो उसके लिए भी अलग से फाइव सेवन और फोर सेवन में कट के अलग से ही पेपर आता है। जैसे कि हमारे पास दो पेपर हैं। ये जो पेपर है ये फोर इंटू सिक्स इंच में है और इस पेपर की भी क्वालिटी सेम है जैसे कि इस पेपर की क्वालिटी है, बशर्ते ये ए फोर साइज़ में है और ये फोर इंटू सिक्स में है। इसमें सौ पेज आते हैं और इसमें बीस पेज आते हैं और इसमें भी सौ पेज आते हैं। अब डिपेंड करता है कि आगे आपके मार्केट में है या नहीं। उसके बाद आता है दो सौ सत्तर जी एस एम में ये जो पेपर है ये फाइव इंटू सेवन में है और इस, इस पेपर का भी ज़्यादा यूज किया जाता है। तो दोस्तों ये तो सारे रहे फ़ोटो पेपर और जीरोक्स पेपर, और अपने अनुसार अपने बजट के अनुसार जो भी पेपर आपको अच्छा लगता है वो पेपर आप अपने अनुसार जो भी प्रिंट करना होता है, डॉक्यूमेंट प्रिंट करना होता है तो बॉन्ड पेपर आप यूज कर सकते हैं। उससे पतला यूज करना चाहते हैं या उससे सस्ता पेपर यूज करना चाहते हैं तो आप जेरोक्स वाला भी पेपर यूज कर सकते हैं। तो इतने सारे वेराइटी होते हैं पेपर में, और भी सारे वेराइटी होते हैं जो कि हमारे पास है नहीं, तो वो भी पेपर आप यूज कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि वो जीएसएम कितना है, उसकी क्वालिटी कितनी है। यहाँ पे देखना ये भी होता है कि जो आपके पास प्रिंटर है वो कितने जीएसएम का पेपर खींचता है। वैसे कैनन का प्रिंटर यूज करते हैं तो उसमें कोई भी जीएसएम आप यूज कर सकते हैं, वो सारे जीएसएम पेपर खींच लेता है। वहीं पे एप्सन का यूज करते हैं तो अगर सिर्फ स्पेशली फ़ोटो प्रिंटर यूज करते हैं, जैसे कि आठ सौ पाँच प्रिंटर है वो यूज करते हैं तो उसमें भी कोई सा पेपर लगा सकते हैं। लेकिन जनरली अगर all in one ink tank printer Epson में यूज करते हैं तो वहाँ पे ध्यान देना होगा कि एक सौ अस्सी G S M, maximum एक सौ अस्सी जी एस एम ही यूज कर पाएंगे, क्योंकि अगर उससे ऊपर लगाते हैं तो उसको खींचने में, उस पर प्रिंट होने में थोड़ा सा दिक्कत होती है उस प्रिंटर को। एचपी में भी वही हाल है कि एक सौ अस्सी मैक्सिमम एक सौ अस्सी जी एस एम तक का पेपर यूज कर पाएंगे। अगर उसमें भी अगर फ़ोटो क्वालिटी के लिए या स्पेशली फ़ोटो प्रिंटर यूज़ करते हैं तो उसमें भी आप जितना पेपर जी एस एम का भी पेपर यूज कर सकते हैं।
तो ये तो रहे पेपर के सारे इन्फॉर्मेशन, आप सभी को समझ में आ गया होगा कि किस काम के लिए कौन सा पेपर बेहतर रहेगा। दोस्तों ये video आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।